प्रिय विद्यार्थी साथियों नमस्ते। इस वीडियो में हम B A, B com, B S C के उन विद्यार्थियों को मार्गदर्शन देने जा रहे हैं जो फ़र्स्ट ईयर की परीक्षा इस बार राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत प्राइवेट विद्यार्थी के रूप में दे रहे हैं। आपकी परीक्षाएँ कुछ यूनिवर्सिटीज़ में प्रारंभ भी हो गई और कुछ में होने वाली है। इस वीडियो में हम यह डिस्कस करने जा रहे हैं कि क्या PRIVATE STUDENTS को CCE, PROJECT, PRACTICAL आदि देने होंगे, उसकी क्या व्यवस्था रहेगी। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद। सबसे पहले हम बात करते हैं CCE की। CCE का फुल फॉर्म होता है कंटिन्यूस कॉम्प्रहेंसिव इवैल्यूएशन। हिंदी में इसको कहेंगे हम सतत व्यापक मूल्यांकन। तो PRIVATE STUDENTS को भी CCE देनी है। विद्यार्थी साथियों, आपको ज्ञात होगा या न ज्ञात हो तो हम बता देते हैं कि मेजर विषय के दो पेपर, माइनर विषय का एक पेपर और इलेक्टिव विषय का एक पेपर, ये जो पेपर होते हैं इसके लिए कुल अंक होते हैं सौ। इन सौ अंकों को दो भागों में बांटा जाता है, सत्तर अंक लिखित परीक्षा के लिए और तीस अंक CCE के लिए। तो सत्तर अंक की लिखित परीक्षा आपकी यूनिवर्सिटी के द्वारा ली जाएगी। कुछ यूनिवर्सिटीज़ की हो गई, कुछ की चल रही हैं। और तीस अंक के CCE की व्यवस्था कॉलेज के द्वारा होगी। तो आपके जो भी मेजर सब्जेक्ट हैं उसमें आपको दो पेपर के लिए CCE देने होंगे, माइनर के लिए एक और इलेक्टिव के लिए एक पेपर के लिए CCE देने होंगे। CCE देने के लिए आप क्या करें कि आप अपने कॉलेज में जाएं जहां से आपने परीक्षा का फॉर्म भरा है, जहां से आप प्राइवेट परीक्षार्थी के तौर पर परीक्षा दे रहे हैं वहां पर पहुंचें और जो विषय आपने चुने हैं उस विषय के विभाग की तलाश करें और उस विभाग में पहुंचकर बताएं कि आप PRIVATE स्टूडेंट हैं और CCE आप देना चाहते हैं। वहाँ से आपको पता चलेगा कि CCE में आपको कोई असाइनमेंट लिखना है या कोई पेपर हल करना रहेगा या कोई और PROJECT बनाकर देना है। जो भी CCE में गतिविधि करवाई जाएगी वो आपको वहाँ से पता चल जाएगी। तो ये तो हो गए चार पेपर, दो मेजर के, एक माइनर, एक इलेक्टिव के। इन सब के CCE होंगे। तीस तीस अंक के CCE होते हैं साथियों, तो काफ़ी बड़ा निर्णायक भूमिका होगी। और जिस तरह से आपको लिखित परीक्षा में सत्तर में से पास होने के लिए तेईस नंबर ट्वेंटी थ्री लाना अनिवार्य है, उसी तरह से CCE में भी तीस में से कम से कम दस अंक लाना ज़रूरी है। यदि आप CCE नहीं देते हैं और दस अंक प्राप्त नहीं कर पाते हैं तो आप फेल हो जाएंगे उस विषय में, और एक से अधिक विषय में फेल होंगे तो पूरी तरह से फेल माने जाएंगे। तो CCE को PRIVATE STUDENTS भी गंभीरता से ले लें।
क्या वोकेशनल कोर्स में भी CCE होगा? तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में वोकेशनल कोर्स का पेपर पूरे सौ अंक का आ रहा है और वहाँ CCE नहीं हो रहे हैं। और कुछ यूनिवर्सिटीज़ में वोकेशनल कोर्स का पेपर सत्तर अंकों का आ रहा है लिखित पेपर, तो तीस नंबर के CCE हो रहे हैं। तो आपकी यूनिवर्सिटी में जैसे भी व्यवस्था हो, इसके CCE के लिए क्या करना होगा? इसके CCE के लिए भी आपको अपने कॉलेज में जाना होगा और कॉलेज में पता करना होगा कि जो वोकेशनल सब्जेक्ट आपने चुना है वो कॉलेज में किस विभाग के द्वारा पढ़ाया गया है। वहाँ जाकर आप CCE की व्यवस्था कर लीजिए, उनसे पूछ लीजिए CCE में आपको क्या बनाना है। जैसे S B N P G college Barwani के जो PRIVATE STUDENTS हैं, यदि उनका मेजर सब्जेक्ट या minor subject, elective subject history है तो वो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। इसी तरह से यदि उनका वोकेशनल सब्जेक्ट व्यक्तित्व विकास है तो वो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं या तो CAREER CELL में मिलूँगा, कॉलेज में कहीं पर भी आपकी मेरी मुलाकात हो जाएगी, इतिहास विभाग में भी आपकी हमारी भेंट हो सकती है। अब अगला प्रश्न है कि वोकेशनल कोर्स का PRACTICAL की क्या व्यवस्था करना है। तो विद्यार्थी साथियों, वोकेशनल कोर्स के दो पेपर होते हैं, यानी दो तरह से परीक्षा होगी। एक तो लिखित परीक्षा जिसकी मैंने बता दी, उसी में CCE हो सकता है आपका, और दूसरा है हर वोकेशनल कोर्स के लिए सौ अंक के PRACTICAL की भी व्यवस्था की गई है। तो PRACTICAL के लिए आपको फाइल बनानी होगी, PRACTICAL का आंतरिक मूल्यांकन होगा, PRACTICAL की बाह्य परीक्षा के लिए कहीं से प्रोफेसर साहब आएँगे और आपकी परीक्षा लेंगे। तो अब आप देर मत करिए PRIVATE STUDENTS, आप, आपने जो भी वोकेशनल कोर्स चुना है, आप रास्ता मत देखिए कि कॉलेज आपको बुलाएगा, क्योंकि कॉलेज से ज़्यादा आपकी आवश्यकता है, आपको उत्तीर्ण होना है। तो आपका जो भी वोकेशनल सब्जेक्ट है आप उसका विभाग पता करिए। किसी भी कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं, सेंधवा में, अंजड़ में, राजपुर में, खरगोन में, खंडवा में या कहीं पर भी, और वहाँ जाकर आप बताइए, अपना प्रवेश पत्र बताइए कि मैं PRIVATE स्टूडेंट हूँ और मेरा वोकेशनल सब्जेक्ट जो है वो ऑर्गेनिक फार्मिंग या जो भी है, और वहाँ आप पता कर लीजिए कि उन्होंने PRACTICAL कैसे करवाया और फाइल वगैरह जो तैयार करने का निर्देश दे उसको आप तैयार कर लीजिए। और फिर जो डेट होगी वो डेट आपको बताई जाएगी, उस डेट में आप PRACTICAL परीक्षा देने के लिए उपस्थित हो जाएँ। वो सौ नंबर की परीक्षा है और उसमें भी आपको पास होना ज़रूरी है, तो उसकी PRACTICAL की तैयारी कर लीजिए। इसके अलावा अब एक बात बचती है फील्ड PROJECT, INTERNSHIP, अप्रेंटिसशिप और कम्युनिटी इंगेजमेंट। तो आप देख लीजिए आपके प्रवेश पत्र में आपने इन चार में से क्या चुना है। यदि आपने फील्ड PROJECT चुना है तो अपने कम से कम चार साथी इकट्ठे कर लीजिए, क्योंकि फील्ड PROJECT जो है ना वो ग्रुप में बनता है, तो चार साथी इकट्ठे कर लीजिए। और यदि INTERNSHIP, अप्रेंटिसशिप या कम्युनिटी इंगेजमेंट है तो फिर आप व्यक्तिगत तौर पर उस काम को कर सकेंगे।
ये कहाँ से मिलेगा आपको फील्ड PROJECT आदि के लिए विषय? तो जो आपका मेजर सब्जेक्ट है, सामान्य नियम विभिन्न कॉलेजेस ने ऐसा ही बना रखा है कि जो आपका मेजर सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट के डिपार्टमेंट में आप जाइए और बताइए कि हमने फील्ड PROJECT लिया है, मैडम या सर जो भी मिलेंगे या जो भी INTERNSHIP वगैरह ली वो बताइए, वो आपको एक टॉपिक देंगे और उस टॉपिक के हिसाब से आप तैयारी शुरू कर दीजिए। ये जो फील्ड PROJECT आदि है ना, इसकी कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, लेकिन इसकी मौखिक परीक्षा होगी और ये भी 100 अंकों की है और इसमें भी उत्तीर्ण होना ज़रूरी है। तो ये PROJECT INTERNSHIP को भी आप बहुत गंभीरता से आप ले लीजिए और तैयारी कर लीजिए, क्योंकि एंड टाइम पे फिर आपको बहुत कठिनाई आएगी, नंबर कम मिलेंगे, फेल हो जाएंगे तो बाकी सारे पेपर्स की मेहनत आपकी व्यर्थ ही चली जाएगी ना, इसलिए इस पर भी ध्यान दे दीजिए। तो कितनी बात हो गई अपनी CCE की बात हो गई, संबंधित विषय के विभाग में संपर्क कर लीजिए। वोकेशनल कोर्स की बात हो गई, जिस कॉलेज में जो विभाग या जो प्रोफेसर साहब मैडम उस विषय को डील कर रहे हैं वही आपकी इसमें सहायता करेंगे, उनसे जाकर मिल लीजिए। और तीसरी बात हो गई PROJECT आदि। PROJECT आदि के लिए विषय कहाँ से मिलेगा? जो आपका मेजर सब्जेक्ट होगा। मेजर सब्जेक्ट PRIVATE STUDENT समझ ही पा रहे होंगे, और अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो आप ऐसा देख लीजिए अपने प्रवेश पत्र में, जिस विषय के दो पेपर आपको देना है वो आपका मेजर सब्जेक्ट है। जैसे मान लीजिए आपके प्रवेश पत्र में प्राचीन भारत का इतिहास और आइडिया ऑफ भारत लिखा है, इसका मतलब है हिस्ट्री आपका मेजर सब्जेक्ट है, हिस्ट्री डिपार्टमेंट में संपर्क कर लीजिए। इसी तरह से यदि मान लीजिए आपके प्रवेश पत्र में, सत्यापन प्रपत्र में पोएट्री और ड्रामा दो पेपर लिखे हुए हैं तो इंग्लिश लिटरेचर आपका मेजर सब्जेक्ट है और उस विभाग में आप संपर्क कर लीजिए। इसी तरह से आप देख लीजिए। और कोई कठिनाई आए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम आपकी समस्या का समाधान कर देंगे, बता देंगे कि कौन से विभाग में आपको जाना है। अब जो B.Sc के विद्यार्थी हैं या फिर, अ, कंप्यूटर वाले विद्यार्थी हैं, यदि उन्हें प्राइवेट में इस तरह का कोई सब्जेक्ट मिला है, B.Sc बायो वाले विद्यार्थी हैं, तो उनके हर विषय के भी PRACTICAL होंगे। जैसे मान लीजिए आपका केमिस्ट्री है, बॉटनी है, जूलॉजी है, तो आपके रिटन पेपर के साथ साथ आपके अलग से PRACTICAL भी होंगे, उसकी भी फाइल बनती है, उसकी भी परीक्षा होती है। तो आप संबंधित विषय के विभाग में संपर्क कर लीजिए और बता दीजिए, उनसे पूछ लीजिए कि PRACTICAL में क्या-क्या तैयारी करनी है। इस तरह से आप अपनी पूरी तैयारी रखिए और जब भी आपको बुलाया जाए तब आप पहुंच जाइए। सूचना कैसे मिलेगी? तो सामान्यतः सूचना की यह व्यवस्था रहेगी कि जब आप परीक्षा देने आएंगे ना अपने विभिन्न विषयों की कॉलेज में, तो आपके कक्षों में जाकर आपको सूचित किया जाएगा कि भाई आपका PRACTICAL वोकेशनल कोर्स का इस दिनांक को रखा गया है, फील्ड PROJECT का इस दिनांक को रखा गया है। केमिस्ट्री, बायो और बॉटनी आदि के PRACTICAL इस दिनांक को रखे गए। ज्योग्राफी में PRACTICAL होता है आर्ट्स में। साइकोलॉजी अगर आपने चुना है प्राइवेट स्टूडेंट के तौर पर आर्ट्स में, तो उसमें भी PRACTICAL होता है। तो वो सूचना आपको मिलेगी। साथ ही साथ आप भी थोड़े से सजग रहिए, बीच-बीच में समय-समय पर आप कॉलेज जाकर संबंधित विभाग से पूछते रहिए कि भाई कब परीक्षा है। आप पूरा कॉलेज पर मत छोड़ दीजिए, क्योंकि आपको उत्तीर्ण होना है, आपको जागरूक रहना है। यह जानकारी अत्यंत महत्वपूर्ण है, इसको अपने अन्य साथियों के साथ भी साझा करिए, इस पर अमल कीजिए। और इस तरह की कोई और जानकारी आप चाहते हैं तो कृपया आप हमें सूचित करें। हमारा प्रयास रहेगा कि आपकी मदद करें। करियर एडवाइस चैनल दिन रात इस पर काम कर रहा है। इसकी संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी टीम बहुत मेहनत से ये वीडियोस आप तक पहुंचाती हैं। बीच में थोड़ा बहुत योगदान मेरी तरफ से भी हो जाता है, तो हम आपका सहयोग करने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे। आ, आशा है ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मुझे यह बात साझा करने का मौका मिला, इसके लिए चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी के प्रति बहुत बहुत आभार, उनकी टीम का भी धन्यवाद। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।